नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए आचार्य चाणक्य की एक नीति जो कि हमारे जीवन में काफी महत्वपूर्ण है उसे लेके आया हूं। जो नीति है दोस्तों वो ऐसी है, जो विचार है वो ऐसा है कि हमें अपने जीवन में कभी भी मूर्ख शिष्य को उपदेश नहीं देना चाहिए। एक बार मैं पूरा पढ़ूंगा, उसके बाद फिर उस पर हम विचार करेंगे। दूसरा, दुष्ट स्त्री का कभी भी भरण पोषण नहीं करना चाहिए। तीसरा, दुखी व्यक्तियों के संग या फिर साथ में हमें कभी भी नहीं रहना चाहिए। ऐसा करने से होगा क्या दोस्तों, आपके जीवन में आप भले ही कितने ही ज्यादा विद्वान क्यों ना हो, आपको सदैव दुखी रहना पड़ेगा। अब आपको अपने जीवन में दोस्तों अगर आचार्य चाणक्य की इस नीति कहीं ना कहीं उपयोगी लगती है सुखी जीवन जीने के लिए, समृद्ध जीवन जीने के लिए, शांतिप्रिय जीवन जीने के लिए, तो आपको क्या करना होगा। सबसे पहले आपको आपके आसपास जो दुष्ट व्यक्ति है, दुष्ट का मतलब क्या, सिंपल सी बात है कि ऐसे व्यक्ति जो कि सामने कुछ और हैं, पीठ पीछे कुछ और हैं, आपके लिए कुछ और हैं, दूसरे के लिए कुछ और हैं, आपके सामने आपके लिए कुछ और हैं, या फिर उनका एक कैरेक्टर या चरित्र जो है अन्य अन्य जगहों पे लोगों के द्वारा कहीं ना कहीं तिरस्कृत किया जा रहा है, या फिर कई तरह की झूठ बोलने वाले लोग, कई तरह से लोगों को फंसाने वाले लोग, अपने फायदे अपने स्वार्थ के लिए लोगों का यूज करने वाले लोग, ऐसे लोगों को दुष्ट तो मान सकते हैं। दूसरा कह रहा है कि दुष्ट स्त्री का भरण पोषण भी आपको नहीं करना चाहिए। हमारे भारतीय संस्कृति में बड़ी अच्छी खूबसूरती है कि कहा जाता है कि गरीब दुखियों की सहायता करो, लेकिन आचार्य चाणक्य यह कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं, गौरव नहीं कह रहा है, आचार्य चाणक्य ये कह रहे हैं कि आप करिए, जिसका भला करना है, कल्याण करना है करिए, लेकिन अगर कोई दुष्ट स्त्री है, मतलब कोई ऐसी स्त्री है, कोई ऐसी महिला है, कोई ऐसी लड़की है जिसका चरित्र कहीं ना कहीं सही नहीं है, जिसके आव भाव, चाल चलन, रहन सहन, उसकी पूरी कार्य प्रणाली सही नहीं है, और आप उसको दीन दुखिया, अपना मित्र आदि कुछ भी मान के अगर आप उसकी सहायता कर रहे हैं, तो आपको याद रखना होगा कि आपको यह जो कल्याण का कार्य है यह भी दुख देगा। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये कौन कह रहे हैं? आचार्य चाणक्य कह रहे हैं। और मैं मुस्कुरा के इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये बात मुस्कुराने की ही है। मतलब सिंपल सा बात अगर कहा जाए कि अगर सहायता भी करनी है तो आपको पहले पता होना चाहिए कि अगला व्यक्ति जो है वो कौन है। अगर आप भरण पोषण कर रहे हैं तो सिर्फ ये सहायता मात्र तो हुआ नहीं, आप देके चले गए।
किसी व्यक्ति का, आप किसी महिला का भरण पोषण कर रहे हैं, यानी कि आपके मित्र होंगे, आपकी पत्नी हो सकती है, आपकी होने वाली पत्नी हो सकती है, आपके आसपास आपने उसे बहन का दर्जा दिया हो, आपने उससे अन्य किसी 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 संबंध के जरिए अपने आसपास रखा हो या आपके आसपास वो हो, लेकिन आपको ये पता है कि वो दुष्ट है या नहीं पता है कि दुष्ट है या नहीं है, तो आपको ये पता करना चाहिए कि वो क्या है। तो दुष्ट शिष्य, मूर्ख शिष्य, दुष्ट स्त्री और दुखी लोगों के निकट रहने से कहा जाता है, माना जाता है कि कोई बहुत बड़ा विद्वान भी होगा तो भी वो अपने जीवन में सदैव दुख ही पाएगा। तो याद रखें कि कभी भी मूर्ख शिष्य को कहा जाता है ना, वो कहानी आपने सुनी होगी बंदर और चिड़िया वाली, कि बंदर भीग रहा था तो चिड़िया आके बोलती है कि बंदर भाई आप भी अपना एक घर बना लिए होते तो बारिश में नहीं भीगते। अब वो बंदर तो बंदर है, क्या किया उसने, उस चिड़िए के ही घोंसले को नष्ट कर दिया। तो कभी भी मूर्ख शिष्य को ज्ञान नहीं देना है, ठीक है। तो आज के इस चाणक्य की नीति में आपके साथ मैंने एक नीति को साझा किया है। इस तरह के अन्य नीतियां जो कि आपको इस कलयुग में कहीं ना कहीं जीने में, सही तरीके से जीने में, समृद्ध रूप में, सफल रूप में जीने में, लोगों के ईर्ष्या, द्वेष, दुर्भावना आदि से बचकर जीने में अगर सहयोग की कामना है या फिर चाहते हैं कि पता हो किस किस प्रकार के लोग हो सकते हैं, किन किन जगहों पे हमें क्या क्या करना चाहिए, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आने वाले समय में आपको प्रतिदिन एक चाणक्य नीति तो जरूर आपके साथ साझा करूंगा। उसके बाद पंचतंत्र की कुछ ऐसी कहानियां हैं जो कि हमें पता होनी चाहिए। आजकल के भागदौड़ की जिंदगी में पढ़ना और उसको देखना समझना सबके बस की बात नहीं है, तो इसलिए ये थोड़ा वीडियो लंबा भी कर रहा हूँ क्योंकि ये पहली वीडियो है। इसके बाद सिर्फ चाणक्य नीति पे बात होगी और उसके बाद कोई उपदेश अन्य नहीं होगा। तो फिलहाल आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।